हेलो गुड बॉर्णिंग स्ट्रेंट्स आज करेठें 19 जून और आज हम लोग जाए क्लास 3 के कंप्यूटर में चेप्टर 1 में नेक्स टॉपिक पढ़ेंगे तीक है थो मारा नेक्स टॉपिक है वर्किंग वर्किंग ओफ अ कंप्यूटर के वर्किंग करेंगे आप फो बुग निकालो गंप्यूटर का प्जो स्टाट करते फिर एं कंप्यूटर वर्क्स ओन आहँ प्यूटिष आई प्यूटो limitation फोर इंपूर इंपुट्स Tudomen असंट्री पूर ऐ है और आई-डू आइप इंपूरिव आई-पूर्य नोटर से लोरी आश्रित मीनिघ निघाल करते है cumpli तेली लाइफ के एक्सांपल को लेंगे जिसके जरीए हम जो है आई प्यूस आई प्यूस को डिटल्स में समझेंगे तिक है तो यहां है नमेर वन में है when you want to have a cup of tea the input processor and output as follows याणि जब आप एक यह चाहते हो तब input process and output को किसे फोल रहता उसको देखेंगे अब input टी के लिए हम लोग पहले क्या picture नीचे है ना वो उस picture को देखो picture में पहले टी के लिए क्या है जब चाय बनाने के लिए पहले चाय पती चिनी सब रखा हुआ है milk को अगरा जो जो एंड second में क्या है यह हुआ input जब सारे चीज़ निकाल वकल के रखा हुआ तो हुआ input एंड second में क्या है प्रोसेस हो रहा है मतब चाय बनाना क्या हुआ start हुआ and output थर्ड में output आउट में क्या हुआ चाय बनके रेडी हो गया पीने के लिए थे क्या तो इससे आपको input process and output clearly समझ में आ गया और नहीं आया गया है तो चलों नीचे फिर एक और पिक्चर यह उसको देखते हैं उसमें इनपुट में क्या है फोन में क्या कर रहा है बटन को फ्रेस कर रहा है यह नंबर कर रहा है ठीक है second row में क्या है process second column उसमें क्या है process उसमें क्या हो रहा है tower पे tower होता है phone का उस पे call मिल रहा जाके ठीक है and output में क्या हुआ call जाके जिसको जिसका number dial किया था उसके phone में वो call tower पे गया फिर tower से मिलके उसके फोन में गया, call क्या हुआ, मिल गया, अब वो दोनों आदमी क्या कर रहा है, बात कर रहा है, यह क्या हुआ, output, ठीक है, अब input क्या उसको समझेंगे, the input consist of the data, input क्या करता है, data को consist करता है, and the commands given to the computer, for example, 4 and 8, process, the computer accepts the data, यहनि, computer क्या करता है, computer जो है, data को accept करता है, examines, it, examines, उसके बाद, उसकी जांच करता है, and then calculate the results, फिर क्या करता है, results को क्या करता है, calculate करता है, this is known as the processing, इसको यह processing, के नाम से जाना जाता है, ठीक है, SAP is called the processing device, processing device data, and instructions are processed by it, और, processing device data, जाना जाता है, ठीक है, उसको कहते है, हमनो क्या, processing device data, और वो जो है, क्या करता है, वो instructions, जो है, instructions are processed by it, ठीक है, अब output, the result we get after processing call output, यहनि, जो processing के बाद, जो हमको result मिलता है, वो क्या हुआ, output, for example, the result of 4 into 8, appears, which is 32, चलो, आज हम का यह chapter complete हो गया,